आपको सवागत है तो दोस्तो आज के टॉपिक है वो एक सिप्ट के ऊपर है मैंने कुछ दिन पहले एक सिप्ट की वीडियो बनाए थी जो गाड़ी एक्सेंट होगी थी तो फाइनलिस की गाड़ी होके आ चुकी है और उसका भाई का फोन आया था अगा भाई मेरी गाड़ी हुई है तो आप उसमें मेरी वीडियो बनाओ तो फाइनलिस यह वही कार है जो भाई की गाड़ी एक्सेंट होगी थी भाई काम तो एक लंबर करा है कंपनी ने बागी देखते हैं कैसा हुआ है वहरत में दिखाता हूँ आपको कि इसकी प्राणी वीडियो इसकी जो वीडियो है प्राणी में उसका लिंक आपकी डिपकेशन में डाल दूँगा आप जाके महां से देख सबी सकते हैं अराम से भाई इसका बहुत बुरा हाल हो चुका था मंदल इसकी लाइट वगरा और हाँ एक्षिली में क्या है यह गाड़ी एक्सरेंट नहीं होई थी मैंनो उससा पूछा था वो भाई बता रहा था कि गाड़ी इसकी स्पिट पे इस पे जो है बिजार आगे थे तो भाई बिजा देख सकते हैं आप बिल्कुल गाड़ी स्टेंब रून नहीं हो चुकी है भाई की कली आया थी भाई का फोन आया था भाई मेरी गाड़ी एक्सरेंट हो गई थी उस वह होका आगी है आप आकर उसकी वीडियो शूट कर लें ताकि सब को दिखे अ अब कोई कहने सकता कि भाई गाड़ी बिल्कुल एक्सरेंट हो गई है कहीं से पता भी ने चलना ऐसा काम होगा आया बिल्कुल गाड़ी में मातर कितने मुण पंद्रस औरव में ठीक हो गयी है एक बात अब इंसुलेंस का फायदा तो है अगर कोई भाई अगर गाड़ी अपनी चला रहा है तो भाई गाड़ी के फर्स्ट पर्ट एक इंसुनेंस करा गया रहें कि बहुत फायदा होता उससे भाई और देखो आपको पता जब गाड़ी रोड़ पर चलती है तो भाई गाड़ी एक्सेलेंट भी होती है लगती भी है कोई भी हास्ता किसी के संग भी हो सकता भाई तो इस चीज का खयार लखे भाई गाड़ी सेफ सरीके से चलाएं बागी गाड़ी पढ़िया बन चुकी है भाई की पर थोड़ा बहुत देवा डिफरेंट आती ही है क्योंकि तो यही गाड़ियों का हिसाब होता है जो एक बार कंपनी से फिट्मेंट होगा आती है वो दुबारा तो नहीं हो सकती पर दोस्तों यही दिखाना था इंसुरेंस का फाइदा यही है अगर भाई की अगर किसी गाड़ी का इंसुरेंस ना होगा और गाड़ी तनी बुरी तरह से लग जा तो भाई यकीन वानना कम जगम 30-35,000 रुपए खाम होगा एक लंबर का और यहां कुल 15 रुपे में गाड़ बस आपको सपोर्ट चाहिए मेरे भाईयो तो यही था मेरे भाई अगर वीडियो अच्छी लगयो तो लाइक करें शेयर करें ठीक है भाई